खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
आप देख रहे हैं ABP News. हम आपको अब दो तस्वीरें दिखाने जा रहे हैं, जो तस्वीरें ये बताएंगी कि किस तरह से मासूमों की जान आफत में पड़ गई है। पश्चिम बंगाल में डॉक्टरों की हड़ताल की वजह से दो नवजात बच्चों की मौत हो गई। वहीं बिहार के मुजफ्फरपुर में लगातार बच्चे chamki bukhar की वजह से दम तोड़ रहे हैं। मुजफ्फरपुर में मरने वाले बच्चों की संख्या उनहत्तर तक पहुंच गई है। तो ये दो तस्वीरें ये बयां कर रही हैं किस तरह देश में मासूमों की सेहत पर मुसीबत आ गई है। पश्चिम बंगाल में डॉक्टर्स हड़ताल पर हैं और वहां दो नवजात बच्चों की मौत हो गई है। वहीं बिहार में chamki bukhar का कहर टूटा है, उनहत्तर बच्चों की जान चली गई है। बिहार में chamki bukhar का कहर जारी है और बीते 24 घंटे में बिहार में 12 और मासूम chamki bukhar की चपेट में आकर अपनी जान गंवा बैठे। बिहार में अब तक chamki bukhar से मौत का आंकड़ा उनहत्तर तक पहुंच गया है। उत्तर बिहार में सबसे ज्यादा chamki bukhar का असर है और छोटे-छोटे बच्चे इसकी चपेट में आ रहे हैं। बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कल अस्पताल का दौरा किया और सुविधाओं का जायजा लिया। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। उत्तर बिहार में chamki bukhar का कहर टूटा है। बुखार से अब तक उनहत्तर बच्चों की मौत हो गई है और इस बीच बिहार के स्वास्थ्य मंत्री अस्पताल का दौरा करने पहुंचे सुविधाओं का जायजा लेने के लिए। मुजफ्फरपुर में हर दिन मासूमों की जान जा रही है। बिहार की सरकार सवालों के घेरे में है, लेकिन कोई बच्चों की मौत की जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। ABP News संवाददाता प्रकाश कुमार से बातचीत में बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने हैरान करने वाला बयान दिया है। मंगल पांडे का कहना है कि ना तो बच्चों की मौत के लिए प्रशासन जिम्मेदार है और ना ही सरकार बच्चों की मौत के लिए नियति जिम्मेदार है। तो जरा, जरा देखिए कैसा बयान दिया है बिहार के मंत्री ने। सरकार की जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ लिया है। मंगल पांडे स्वास्थ्य मंत्री हैं और कह रहे हैं कि बच्चों की मौत के लिए ना प्रशासन जिम्मेदार है और ना ही सरकार बच्चों की मौत के लिए नियति जिम्मेदार है। सुनिए।
हम इस वक्त बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे जी के कमरे में हैं, चैम्बर में हैं और आपको दिखाते हैं जो मंत्रियों के नाम की सूची है उसमें अश्विनी कुमार चौबे जो अभी केंद्र में राज्य मंत्री हैं स्वास्थ्य विभाग के, वो भी यहाँ मंत्री थे 2010 से 2013 तक और मंगल पांडे जी हैं 2017 से लगातार बने हुए हैं। हम बात करेंगे मंत्री जी से। मंत्री जी, ये जो मौत हो रही है लगातार, इसके लिए जिम्मेदार कौन है? क्या प्रशासन या सरकार?
नहीं, ना प्रशासन जिम्मेवार है ना सरकार जिम्मेवार है। मैं मानता हूं कि जो नियति है वो नियति ठीक नहीं है और जो वातावरण वहाँ का है, जो मौसम है, वह भी मुख्य रूप से उसका एक कारण है। चूँकि पूर्व में जो रिसर्च हुआ है इस बीमारी के समय, उस रिसर्च में ये रिपोर्ट है कि जब <coughs> गर्मी बढ़ती है, ह्यूमिडिटी बढ़ता है बहुत ज़्यादा, तो इस प्रकार की बीमारी आती है।
ये सही है, ये रिसर्च में बातें तो आ गई हैं और इस मौसम में ही ज़्यादा फैलता है, लेकिन मैं गया था वहाँ पर और मैंने पूरी जांच की, पूरे रिपोर्ट मैंने तैयार किया, उसमें देखा कि लापरवाही प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग के स्तर पर यह हुआ है कि जो जागरूकता होनी चाहिए थी, जिस तरह से वहाँ पर उस इलाके में हर साल का ये रहता है, तो एक तरह से ये महामारी है उस इलाके में, तो फिर इस पर जागरूकता क्यों नहीं दिया गया? एहतियात के तौर पर वहाँ पर लोगों को क्यों नहीं जागरूक किया गया? या फिर पहले से मेडिकल कॉलेजेस में, S, S K M C H hospital में, केजरीवाल हॉस्पिटल में तैयारी क्यों नहीं थी?
नहीं, तैयारी पहले से थी और जागरूकता जो है वो सतत चलने वाली प्रक्रिया है, कोई एक दो साल की प्रक्रिया नहीं है। और ये जागरूकता का कार्यक्रम अनवरत सतत राज्य सरकार के द्वारा पिछले कई वर्षों से चल रहा है, जिसका अच्छा परिणाम भी देखने को मिला। आपके ध्यान में होगा पिछले साल कोई ऐसा घटना ध्यान में नहीं आया इस बीमारी का, कोई रिपोर्ट नहीं हुआ ये इसकी बीमारी।
तो इसलिए लोग शिथिल हो गए, आश्वस्त हो गए।
नहीं, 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 मेरी पूरी बात हो जाने दीजिए। उसके पिछले साल भी पाँच छह घटना हुई थी, इस साल भी जागरूकता का अभियान चला। मैं आपको बताना चाहता हूँ,
नहीं चला है। आपके वहाँ के डीएम मानते हैं कि जो उस स्तर पे नहीं हुआ है, मैं उनसे बात कर चुका हूँ।
मैं डी, डी, मैं, मैं नहीं जानता जिलाधिकारी महोदय ने क्या टिप्पणी की। विभाग की तरफ से जो प्रयास चले वो तो मुझे आपको बताना होगा। करीब 500 से अधिक डॉक्टरों का हमारा ओरिएंटेशन प्रोग्राम चला है। डूज एंड डोंट्स जो है वो बताए गए हैं। हमारे जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, जिसमें आशा कार्यकर्ता और एएनएम की वर्कर्स हैं, उनके माध्यम से हैंडबिल देना और नीचे गाँव में लोगों तक इस बात को प्रचारित प्रसारित करना कि बच्चों को धूप में ना जाने दें, खाली पेट लीची ना खाने दें, भूखे पेट नहीं सोने दें। ये अवेयरनेस जैसे पिछले सालों में चलता था।
नहीं, माफ कीजिएगा मंत्री जी, मैं मानता हूँ कि आपके ये जो प्रावधान है वो कागज पे ही हुए, जमीन पर नहीं उतरे, ये सिर्फ जुबानी हुई बात हुई, क्योंकि मैं जमीन पर देख के आ रहा हूँ, लोगों से मिलकर आ रहा हूँ। कई लोग कह रहे हैं कि मुझे ये नहीं पता है कि कब कैसे क्या करना है। यहाँ तक कि कई इलाकों में तो झाँक जो ओझा होते हैं, झाड़ फूंक करने वाले, वो लोग भी इलाज कर रहे थे।
ये ये तो जो ओझा गुनी करते हैं, मैं अभिभावकों से आपके माध्यम से भी अनुरोध करूंगा कि उन यदि बच्चे की तबीयत खराब होती है तो उनके पास नहीं जाना चाहिए। और ओझा गुनी तो इलाज नहीं कर सकता और इसमें यदि समय लगा देता है कोई परिवार अपने बच्चे को, तो फिर उसकी तबीयत बिगड़ने का डर रहता है। सीधे अस्पताल लेके आना चाहिए और अस्पताल में चिकित्सा की सारी सुविधा।
लेकिन अस्पताल में तो क्या स्थिति थी आपने देखा, बच्चे जमीन पर पड़े हुए हैं, हाथ में सलाइन वाटर अभिभावक रखे हुए हैं।
ना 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 नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं जब कल गया, मैं मैं मैं
आज भी अखबारों में भी खबर छपी है, आपने देखा होगा तस्वीरें।
नहीं प्रकाश जी, मैं जब कल गया तो सारे मीडिया के लोग साथी हमारे साथ, और मैंने जानबूझ के अपने साथ मीडिया के सभी साथियों को आग्रह किया कि मेरे साथ जब मैं एक एक मरीज से मिल रहा हूं और उनके अभिभावकों से नहीं, मैंने मैंने कहा कि मैं जो अभिभावकों से प्रश्न कर रहा हूं वो भी आप सुनिएगा, ताकि कहीं से ये नहीं लगे कि कोई चीज मैनिपुलेटेड है।
नहीं, आप गए हैं तो उसके पहले की स्थिति मैं बता रहा हूं, लेकिन आपके जाने से पहले की स्थिति मैं बता रहा हूं।
मैंने एक एक मां से पूछा इलाज कैसा चल रहा है, आप उससे संतुष्ट हैं, दवाई मिल रही है, कोई दिक्कत है, सभी ने संतुष्टि जाहिर की।
अच्छा, आप, आप मानते हैं कि ये, ये आप मानते हैं मंत्री जी, आप मानते हैं कि कहीं ना कहीं चूक हुई है?
नहीं, चूक नहीं मैं इसे कहूँगा। मैंने कहा कि अब नियति को क्या मैं नहीं कह सकता। आ, सरकार के पास दो चीजें हैं। एक तो कि जब बच्चे बीमार पड़ जाते हैं तो जो उसका एसओपी प्रोटोकॉल बना उसके अनुसार सारी सुविधाएँ और व्यवस्थाएँ उपलब्ध कराना, दवाइयाँ उपलब्ध कराना, डॉक्टर्स उपलब्ध कराना, वो सरकार ने किया हुआ है। और जो जागरूकता के लिए कार्यक्रम अभियान चलाने हैं वो चल रहे हैं, रेडियो पे चल रहा है, टीवी पे चल रहा है, सोशल मीडिया पे चल रहा है, अखबार में चल रहा है।
तो आप ये कह रहे हैं कि कोई जिम्मेदार नहीं है इस मौत के लिए, भगवान जिम्मेदार है,
नहीं नहीं नहीं, इसे ऐसे शब्द मेरे मुँह में नहीं डालिए।
तो फिर कौन है?
मैंने मैंने देखिए परिस्थितियाँ हैं और इस पर रिसर्च हुआ, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रिसर्च हुआ है, और रिसर्च करने वाले जो लोग हैं, जो डॉक्टर्स की टीम रही, उसमें यूएस से भी डॉक्टर्स आए थे, किसी एक पॉइंट पे नहीं पहुँच पाए कि इसका कारण क्या है, और ये कर देने से रुक और एक एक एडवाइजरी उन लोगों ने हम लोग को भी बताया था, जो एडवाइजरी हम लोग भी जान नहीं, रहस्यमय शब्द भी मैं अपने मुँह में नहीं डालूँगा।
मंगल रहस्यमय बीमारी है एक तरह से ये कह सकते नहीं, रहस्यमय बीमारी ऐसा लगता है।
कोशिश लगातार हो रही है और जहाँ तक अभी तक जो सूचना रिसर्च करने वाले लोगों के द्वारा, डॉक्टरों के द्वारा उपलब्ध कराई गई है, हम उसी के आधार पर आगे बढ़।
तो बिहार के स्वास्थ्य मंत्री की बेतुकी दलील आप सुन रहे थे, न सरकार जिम्मेदार न प्रशासन जिम्मेदार। छोटे छोटे बच्चे जानलेवा बुखार की चपेट में आ गए हैं तो उसके लिए नियति जिम्मेदार है। ऐसे में ABP News भी सवाल पूछ रहा है, मंत्री जी बच्चों की मौत नियति कैसे हो गई? सबसे बड़ा सवाल तो यही इस बेतुकी दलील के पीछे, बच्चों की मौत नियति कैसे हो गई? हर साल बीमारी, फिर तैयारी क्यों नहीं? साल दर साल बिहार में इस बीमारी का प्रकोप देखने को मिलता है, फिर तैयारी आखिर क्यों नहीं? जागरूकता अभियान सिर्फ कागज पर क्यों? बार बार सरकार की तरफ से जागरूकता अभियान की बात कही जाती है, लेकिन ग्राउंड पर कुछ देखने को नहीं मिल रहा, सिर्फ कागज पर जागरूकता अभियान। उनहत्तर बच्चों की मौत की जिम्मेदारी कौन लेगा? उनहत्तर बच्चे मर गए इस बीमारी के चलते, इसके लिए कौन जिम्मेदार? राज्य के स्वास्थ्य मंत्री कह रहे हैं कि यह नियति है। बिहार के स्वास्थ्य मंत्री दावा कर रहे हैं कि सरकार बच्चों की मौत को लेकर गंभीर है और लगातार जागरूकता अभियान सरकार की ओर से चलाया जा रहा है, लेकिन जमीनी हकीकत क्या है ये जानने के लिए आप ABP News संवाददाता प्रकाश कुमार की ये रिपोर्ट देखिए, जिसमें सरकार का जागरूकता अभियान कहीं नहीं दिख रहा है।
बिहार के मुजफ्फरपुर, शिवहर, सीतामढ़ी इलाके में जहाँ पर लीची की खेती होती है, पूरी तरह से एनसेफलाइटिस बीमारी, जिसे मस्तिष्क ज्वर कहते हैं, स्थानीय भाषा में लोग चमकी बीमारी कहते हैं, वो फैला हुआ है। कई बच्चों की मौत हो गई है और ये मौत का सिलसिला जारी है। हम पहुँचे हैं मुजफ्फरपुर के एक ऐसे गाँव में जहाँ पर एक बच्चे की मौत हो गई है और ये डुमरी गाँव है। उस परिवार से मिलेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या हुआ था, सरकार की तरफ से क्या उन्हें कोई जानकारी दी गई थी या नहीं। क्या पता चला?
हम क्या देखे, दोनों नाक में पाइप लगा था, ये में चमौटी लगा था, ये में पानी चढ़ा, ये में हाथ में पानी चढ़ता था।
आया आ किया आया पानी नहीं पिए दिया उसको।
पानी मांग रहा था बच्चा को पीने
आ हाँ कहिया बस दम छूट गया। और नाव काटने के लिए हम कहे थे तो हाली नाव नहीं काटा, जो रुक जाइए रुक जाइए,
आप नाम क्यों कटवाना चाहते थे?
जो हम पटना लेकर के हम भागते,
पटना ले जाके
हम्म।
इसलिए मजमाए
यहाँ क्या इलाज नहीं हो रहा था ठीक से?
नहीं।
न चिमकी वो है सर्दी खाँसी तो बच्चा के होबे करता है तो सर्दी खाँसी हो गया और भाग चला।
आप बताइए, चमकी बीमारी के बारे में आप लोग कुछ बताया गया है, कैसे फैलता है, क्या क्या करना चाहिए?
हम नहीं ना ओ तो चल गेलै हुआँ तब हमसब जानलियै हॉस्पिटलमे।
ना ना कोई नहीं बताया। ये बात नहीं बताया।
आप बताइए, चमकी बीमारी के बारे में आप लोग को कुछ जानकारी सरकार की तरफ से दी गई है?
नहीं दिया है।
नहीं।
अभी कोई नहीं दिया।
कैसे फैलता है, कैसे इसको रोकथाम करना चाहिए,
नहीं नहीं जानते हैं नहीं जानते हैं।
नहीं नहीं मिला है।
कोई जानकारी नहीं।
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 यहाँ पर कोई आता ही नहीं है सर। पहला नंबर तो ये बात है।
हाँ?
यहाँ पर कोई भी नहीं आता है बताने के लिए कोई भी ये कोई ऐसा बात होता है यहाँ पर कोई नहीं बता रहा है।
हम्म।
जैसे कोई यहाँ पर आया तो अलग में ही निकल जाता सब। यहाँ ये गाँव में कोई आता ही नहीं बताने के लिए हाँ क्या बीमारी हुआ क्या नहीं हुआ।
ये बड़ा अजीबो गरीब मामला है कि जिस घर में मौत हुई है बच्चे की, वो बगल में ही है और ये जो ओझागुनी करता है, स्थानीय भाषा में उसे कहते हैं कि झाड़ फूंक करना। लगता है ऐसे बच्चे को अगर थरथराहट हो रही है तो भूत पकड़ लिया है, प्रेत पकड़ लिया है, आत्मा पकड़ लिया है, तो उसे झाड़ने का काम आज भी हो रहा है। क्या जागरूकता है सरकार की तरफ से, आपसे अब छिपी नहीं है। यही आलम कई इलाकों में है जहां सिर्फ कागजों पर ही काम होता है, व्यवहार में जुबान से नहीं बल्कि जमीन पर भी काम करने की जरूरत है, जो अब तक नहीं हो पाया है। chamki bukhar से अब तक जितने भी बच्चों की मौत हुई है वो सिर्फ गरीब ही नहीं है बल्कि गरीबी रेखा से नीचे भी है। हमारे पीछे जितने भी आप मकान देख रहे हैं उसमें से एक भी पक्के का मकान नहीं है। पक्के के मकान तो छोड़ें, बल्कि मिट्टी का भी मकान नहीं है, फूस बना हुआ है, किसी तरह से ये लोग रहते हैं। ये छोटा बच्चा देखिए इस इलाके में, ये पाँव में चप्पल नहीं है, बिल्कुल गरीब है और इसकी हालत क्या देख लीजिए, बिल्कुल लगता है जैसे इसे खाने के लिए ठीक से नहीं मिलता हो। तो ये आलम है। और आखिर इस पूरे बस्ती में मैं घूम गया, कोई ऐसी जगह नहीं मिली जहां सरकार की तरफ से एक पैम्फलेट भी लगा हो या एक पर्चा भी लोगों के पास आया हो। ऐसे क्या जमीन पर काम नहीं होगा? सिर्फ बीमारी के वक्त ही ढोल बाजा के साथ ये कहते हैं कि इसके जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं।
तो सरकार के जागरूकता अभियान की हकीकत आपने देखी, उनहत्तर बच्चों की जान चली गई और स्वास्थ्य मंत्री नियति को दोष दे रहे हैं।